आज मैं बनाने वाली हूँ हम सभी की फेवरेट और सबसे पॉपुलर नवरात्रि की रेसिपी, और वो है खिली खिली sabudana ki khichdi. अब sabudana khichdi बनाना तो बहुत ही सिंपल होता है, लेकिन अक्सर सबकी यही परेशानी होती है कि sabudana चिपक जाता है, नॉन स्टिकी नहीं बन पाती खिचड़ी, परफेक्ट नहीं बनती। कुछ मेन ट्रिक्स होती हैं जिनको जानने के बाद आपकी sabudana ki khichdi हमेशा परफेक्ट बनेगी और जब भी आप साबूदाने को भिगोएंगे यानी सोक करेंगे, आपका sabudana मोतियों जैसा खिला खिला यानी अलग अलग बिल्कुल सोक होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हाय एवरीवन, मैं हूं पारुल, कुक विद पारुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज प्लीज लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। sabudana khichdi बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक कप sabudana. सबसे जरूरी पॉइंट, जब भी आप sabudana लें अच्छी क्वालिटी का लें खिचड़ी बनाने के लिए, क्योंकि उसका सारा दाना बराबर होता है। sabudana वैसे तो मार्केट में दो तीन तरीके के मिलते हैं, लेकिन हमें खिचड़ी के लिए ये नॉर्मल वाला जो बड़ा वाला मिलता है ना, ये चाहिए होगा। तो सबसे जरूरी टिप, सबसे पहले आप लें एक बोल और बोल में हम डाल देंगे एक कप sabudana. साबूदाने को लगभग दो से तीन बार हमें अच्छे से धोना होगा, जिससे कि ऊपर जो भी इस पे एक्स्ट्रा पाउडर लगा हुआ है, स्टार्ची पाउडर, वो सारा निकल जाए। तो यहाँ मैं सारे टिप्स आपको देती जा रही हूँ। तो अभी आप देख रहे हैं ना, बहुत ही सफेद सफेद सा पानी है और कुछ गंदगी सी भी है, ये सारा हम छान कर अलग कर देंगे और फिर से इसको दो बार और धोएंगे। ये जितना एक्स्ट्रा वाइट पानी है, ऐसे तो जब sabudana आप जितनी बार भी धोएंगे सफेद ही निकलेगा पानी, लेकिन धीरे धीरे ये पानी थोड़ा हल्के रंग का हो जाएगा, यानी ऊपर की डस्ट क्लीन हो जाएगी। बस, तो ये जो हमने तीन बार धोआ, इसी में साबूदाने ने थोड़ा पानी अब्जॉर्ब कर लिया। अब इस पानी को भी छान देंगे। लीजिए, तो मैंने तीन बार साबूदाने को अच्छे से धो दिया है। अब आपको क्या करना है कि आप इसमें थोड़ा पानी और डालिए, सिर्फ इतना कि sabudana भीग जाए। ये देखिए, आप देख रहे हैं ना, जितना sabudana है मैंने उतना ही पानी लिया है। बिल्कुल भी ज्यादा पानी बिल्कुल नहीं लेना, क्योंकि अगर आपने ज्यादा पानी ले लिया तो ऊपर की जो सतह है साबूदाने की, जो ऊपर की लेयर है, वो ज्यादा गल जाएगी और फिर खिचड़ी बनाते वक्त वो चिपकेगी। अब आपको क्या करना है कि आपको सिर्फ साबूदाने को आधे घंटे के लिए भिगोना है, ओनली थर्टी मिनट्स। इससे sabudana अंदर तक फूला फूला और पफी हो जाएगा। तो चलिए, आधा घंटा हो गया है, sabudana चेक कर लेते हैं। ये देखिए, परफेक्ट। आप देख सकते हैं कि sabudana एकदम फ्लफी पफी और बढ़िया से सोक हो गया है। हमने पानी जो रखा था आप देख सकते हैं पूरी तरह अब्जॉर्ब हो गया है और sabudana एकदम खिला खिला आपको दिख रहा होगा।
अभी जो sabudana है उसने पानी अब्जॉर्ब करके वो ऊपर से फ्लफी हो गया है, अंदर से हल्की सी कसर रह गई। साबूदाने को अंदर तक परफेक्ट फ्लफी और अच्छा सॉफ्ट होने के लिए अब आप इसके ऊपर डालें थोड़ा सा पानी। यहाँ मैंने दो से तीन बड़े चम्मच पानी लिया है। ज्यादा पानी बिल्कुल नहीं आपको लेना है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि आप ऊपर तक साबूदाने को भिगो दें और फिर उसको सोक करने के लिए दो तीन घंटे के लिए रख दें। इस तरह करने से sabudana बहुत ज्यादा गल जाएगा, फिर खिचड़ी आपकी पूरी चिपकी चिपकी बनेगी। यही हो जाती है गलती। और लगभग डेढ़ से दो घंटे के लिए आप साबूदाने को ढक करके इसी तरह छोड़ दें, मोतियों की तरह खिल जाएगा, दाना दाना अलग रहेगा। बीच में आप चेक कर लें, यदि आपको लगे बहुत ड्राई हो रहा है तो आप थोड़ी सी पानी की छींटे और लगा दें। डेढ़ से दो घंटे हो चुके हैं, तो चलिए अपने sabudana को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए बिल्कुल खिले खिले परफेक्ट। और ये हमें कैसे पता चलेगा, आप एक sabudana उठाइए और इस तरह दबा कर देखिए, देखिए दब रहा है ना पूरा, यानी अंदर तक ये बिल्कुल बढ़िया सॉफ्ट और फ्लफी हो गया है, एकदम परफेक्ट। बिल्कुल पानी नहीं है, पानी बढ़िया से एब्जॉर्ब कर लिया, एकदम फ्लफी हो गए। और आपको अगर थोड़ा भी लगे कि कुछ पानी रह गया है तो बस आप एक छलनी पर कुछ मिनटों के लिए बस इस तरह छोड़ दें, जो भी इसमें पानी एक आध बूंद होगा वो नीचे निकल जाएगा। लेकिन अभी आप देखिए हमारा बिल्कुल पानी इसमें नहीं है। बहुत ही बढ़िया टिप्स हैं और यही कुछ खास टिप्स अपनाकर आप एक बढ़िया खिचड़ी भी बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट बनाते हैं साबूदाने की खिली खिली खिचड़ी। और आज साबूदाने की खिचड़ी को मैं बनाने वाली हूँ सिंपल स्टील की कढ़ाई में। मैं कोई नॉन स्टिक कढ़ाई नहीं ले रही, जिससे कि आप ये देख पाए कि बिना नॉन स्टिक के भी आपके साबूदाने की खिचड़ी खिली खिली बढ़िया बनेगी। गैस को ऑन कर दें, फ्लेम को कर दें आप मीडियम। सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। यहाँ मैंने ये कच्ची वाली मूंगफली ली है, दो बड़े चम्मच मूंगफली को डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हल्का सा भून लेंगे, जिससे कि मूंगफली का कच्चापन निकल जाए और बढ़िया टेस्ट आए। रोस्ट करने से मूंगफली में अच्छा क्रंच आ जाएगा और फिर जब आप खाएंगे खिचड़ी तो बढ़िया लगेगी। और आप देख सकते हैं कि मूंगफली स्प्लिट होनी यानी चटकनी शुरू हो गई है। लगातार चलाते हुए ही भूनेंगे। और मूंगफली हमारी बिल्कुल बढ़िया रोस्ट हो गई है, अच्छा गोल्डन सा कलर आ गया है। इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं करेंगे वरना मूंगफली काली पड़ जाएंगी और फिर उसमें कड़वाहट आ जाएगी। तो सभी को प्लेट पर निकाल लेंगे। और लो फ्लेम पर उसी घी में, ज्यादा घी तेल की खिचड़ी बनाने के लिए हमें बिल्कुल जरूरत नहीं है, इसके लिए थोड़ा कम ही चाहिए होता है। तो मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा। यहाँ कोई भी चीज जो आप व्रत में नहीं खाते उसे आप ना डालें। साथ ही इसमें जाएंगी दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च स्वाद अनुसार, थोड़ा सा अदरक जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, थोड़ा सा डाल रही हूँ करी पत्ता। साबूदाने की खिचड़ी में करी पत्ते का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है, आप डालकर देखिएगा। अगर आप व्रत में नहीं खाते तो ना डालें। हल्का सा सौटे करेंगे कि कच्चापन निकल जाए। अब इसमें जाएंगे बारीक कटा हुआ एक मैंने मीडियम साइज का टमाटर लिया है।
यहाँ मैं टमाटर इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि हम sabudana khichdi तो रोजमर्रा में ब्रेकफास्ट में भी बनाते हैं, तो मैं एक जनरल तरीके से बता रही हूँ कि अगर बिना व्रत के भी आप बना रहे हैं तो आप टमाटर डाल के बना सकते हैं। व्रत में आप टमाटर नहीं खाते तो ना डालें। बस थोड़ा सा टमाटर को नरम होने तक पका लेंगे। बस सिर्फ दो मिनट और टमाटर हमारे हल्के नरम हो गए हैं, बहुत ज्यादा मैशी नहीं करना है। बस इस स्टेज पर अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू, जिनको मैंने चंक्स की फॉर्म में मोटा मोटा कट कर लिया है। बस आलू डालकर हल्के हाथ से आप इसको भी भून लें। बहुत अच्छे लगते हैं आलू वगैरह, मूंगफली वगैरह साबूदाने की खिचड़ी में। और जैसे मैंने ये उबले हुए आलू लिए हैं, आप चाहें तो कच्चा आलू भी ले सकते हैं, थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा उसे पकने में। तो कच्चे आलू के छोटे छोटे डाइस यानी पीसेस कर लीजिए और धीरे धीरे उसको भून लीजिए। थोड़ी सी पानी की छींटे लगा दें तो वो पक जाएंगे। बस इस स्टेज पर मैं डाल रही हूँ इसमें हमारे फूला हुआ sabudana पूरा डाल दें। साथ ही में डालेंगे व्रत वाला सेंधा नमक स्वाद अनुसार, एक छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर। अगर आप बिना व्रत के बना रहे हैं तो आप यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, या आप व्रत में खाते हो तो डाल लें। बस फटाफट से हल्के हाथ से इस तरह से गोल घुमाते हुए टॉस कर लेंगे हम पूरे साबूदाने को सारे मिक्स के साथ, यानी आलू वगैरह के साथ। ये काम हम बिल्कुल जल्दी जल्दी करेंगे। और ये देखिए मैं आपको बिल्कुल टॉप ऑफ व्यू दिखा रही हूँ, ना तो मेरा sabudana चिपकेगा कढ़ाई में और ना ही ज्यादा हमारी खिचड़ी चिपकी चिपकी बनेगी। आप देख, बस इस तरह से गोल गोल हल्के हाथ से टॉस करते रहें जिससे कि नीचे ना चिपके, क्योंकि कढ़ाई नॉन स्टिक नहीं ली है ना हमने। साथ ही इसको और भी ज्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ भुनी हुई मूंगफली का पाउडर। मैंने मूंगफली को भून लिया, भून करके छिलका हटा करके मिक्सी में दरदरा फाइन पाउडर बना लिया। बहुत ही अच्छा लगता है इसमें। अगर आप लाइक करें तो डालें, वरना आप इसके बगैर बना सकते हैं, क्योंकि मूंगफली तो हम डाल ही रहे हैं। तो ये दो से तीन छोटे चम्मच मैंने मूंगफली का पाउडर डाल दिया, खाने में मजा आएगा। साथ ही डाल देंगे हमारी फ्राई की हुई मूंगफली और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, और थोड़ी सी मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए चीनी। अगर आप खट्टा मीठा सा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी आप चीनी भी डालें, बहुत अच्छी लगती है। साथ ही जो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है वो है नींबू का रस। तो एक से दो छोटी चम्मच अपने स्वाद अनुसार डालिए इसमें नींबू का रस, जो इसको खिला खिला भी रखेगा, स्वाद को बढ़ाएगा। अच्छी तरीके से थोड़ी देर में आप देखेंगे कि जो sabudana है बिल्कुल ट्रांसलूसेंट से दिखने लगेगा, बिल्कुल जैसे अभी आपको दिख रहा है। बस इस स्टेज पर सिर्फ एक मिनट के लिए आप लगाइए लिड बिल्कुल लो फ्लेम पर। हल्की सी इसको स्टीम मिलेगी और साबूदाने की खिचड़ी एकदम प्रॉपर हमारी पककर तैयार हो जाएगी। तो चलिए चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कि एक एक दाना इसका फ्लफी खिला हुआ एकदम बेहतरीन लग रहा है, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। स्टील की कढ़ाई में बनाने के बावजूद भी हमारी खिचड़ी चिपकी नहीं है, एकदम खिली हुई तैयार हुई है। तो चलिए करते हैं सर्व। ये देखिए मोतियों की तरह खिली खिली अलग अलग हमारी sabudana khichdi बिल्कुल भी चिपकी नहीं है। हमने स्टील की कढ़ाई में बनाई और प्रॉपर टिप्स को फॉलो करके बनाया।
और आप देख सकते हैं कि कढ़ाई में बहुत ही हल्की फुल्की सी आप देख सकते हैं लगी हुई है, इसीलिए हमारी sabudana khichdi निकल आई है क्योंकि ये बिल्कुल चिपकी नहीं थी। फाइनली थोड़ा सा गार्निश कर देती हूँ हरे धनिए से बारीक कटे। और फाइनली मैं अपने sabudana khichdi को गार्निश कर रही हूँ थोड़े से पोमग्रेनेट सीड यानी अनार के दाने से, जो आप व्रत में भी खा सकते हैं और इसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है, हल्का मीठा मीठा मजेदार। तो अपने तरीके से आप इसको सजा सकते हैं। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारी खिली खिली बहुत ही स्वादिष्ट सुंदर व्रत वाली sabudana khichdi, सभी की ऑल टाइम फेवरेट। और आपने देखा हमारी sabudana khichdi कितनी बढ़िया खिली हुई, मोतियों जैसे दाने दिख रहे हैं और बहुत ही परफेक्ट बनी है। ऐसा लाजवाब स्वाद है कि जब आप इस तरह बनाएंगे तो खाते रह जाएंगे। जरूर बनाइए और उसके पिक्चर्स भी मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए इंस्टाग्राम और फेसबुक पर, मुझे बहुत खुशी होगी। व्रत में खा के तो मजा आ जाएगा और हमेशा आप बिना व्रत के भी साबूदाने की खिचड़ी इसी तरह बनाना चाहेंगे जिस तरह मैंने बनाई है। और सारे ही नवरात्रि vrat recipes आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 ढेर सारे लाइक कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड्स सोशल साइट्स पर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी जरूर दें। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी website cook with Parul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching Cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।